हेलो माय डियर students, कल यानी 29 मार्च को आपका ट्वेल्थ इंग्लिश कोर का एग्ज़ाम होने वाला है। कल आप ऐसे एग्ज़ाम में बैठने वाले हैं या कल के बाद से आप जितने भी एग्जामिनेशन में 12th class एग्जामिनेशन में बैठेंगे, उन तमाम सब्जेक्ट का रिजल्ट आपके जीवन में बहुत मायने रखेगा, याद रखिएगा। अभी तक आपने बहुत से एग्ज़ाम दिए होंगे, टेंथ दिए होंगे, इलेवेंथ दिए होंगे, नाइन्थ दिए होंगे, एट्थ दिए होंगे, लेकिन इन तमाम एग्जामिनेशंस में, इन तमाम क्लासेस में अगर सबसे महत्वपूर्ण जो आपके पूरे जीवन भर याद रहेगा आपको और पूरे जीवन के हर एक मोड़ पर आपको इसका इम्पोर्टेंस महसूस होने वाला है, वो ट्वेल्थ का एग्ज़ाम है, जिसका शुरुआत कल से होने वाला है। बी सीरियस। आज का, आज के दिन यानी चूँकि कल आपका एग्ज़ाम है तो आज के दिन हम आपको ये नहीं बताएंगे कि क्वेश्चन आंसर नहीं बताएंगे आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से, क्योंकि जो बताना था हम साल भर मेहनत किए और आप भी मेरे साथ खूब मेहनत किए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। 12th class के इंग्लिश, इंग्लिश सिलेबस को हम लोग मोटे तौर पर 3 बार ख़त्म कर चुके हैं और मुझे पूरा पता है कि आप लोग ईमानदारी से पढ़े होंगे और उसका बेनिफिट आपको कल के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा। आप खुद कहिए कि हमने इतना मेहनत किया तो मुझे मिला। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ, अ, की वर्ड्स बताने वाला हूँ जो आपको एग्ज़ाम में, अ, जिसको आप फॉलो करेंगे तो शायद आप और भी बेहतर कर सकते हैं, सोने पर सुहागा हो सकता है। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि आपका एग्जामिनेशन 2 टर्म में होने वाला है। प्रत्येक टर्म में आपको 1.5 घंटे का समय मिलेगा। पर पहला जो फर्स्ट टर्म होगा वो ऑब्जेक्टिव होगा और दूसरा जो सेकेंड टर्म होगा वो सब्जेक्टिव होगा। ऑब्जेक्टिव जब भी आप एग्जाम देंगे ऑब्जेक्टिव का तो सोच समझ के टिक लगाना है, ये तो आप जानते होंगे। क्वेश्चन को देखो, समझना भी एक क्वेश्चन होता है। अगर किसी प्रश्न को आप पहले समझ जाते हैं तो उसका आधा सॉल्यूशन आप वहीं कर लेते हैं। पर अभी मैक्सिमम झारखंड बिहार के बच्चों के साथ यह है कि इंग्लिश के क्वेश्चन को समझना ही उनके लिए बड़ी टफ काम होता है। तो आप सबसे पहले क्वेश्चन को ठीक से समझेंगे, उसके बाद तब उसमें टिक आउट करेंगे। आप जितने भी विद्यार्थी मेरे पास पढ़े, हमने पूरे ईमानदारी से मेहनत किया, मेरे मन में कोई छल कपट नहीं रहा और आप भी मेरे साथ खूब मेहनत किए। इसका रिजल्ट, इसका परिणाम कल के एग्जाम में आपको साफ-साफ दिखाई देगा कि आपको जो मैं बैच में इतना बुलवाया, कई बार रटवाया, लिखने सिखाया, बताए हुए चीज़ को ही कई बार बताया, इसका फ़ायदा आपको कल नज़र आ जाएगा।
सेम अगर हम बात करें टर्म टू की, तो टर्म टू आपके लिए थोड़ा रिक्सी होने वाला है, इस चीज़ का ख्याल रखेंगे आप। टर्म टू रिक्सी कैसे होने वाला है? क्योंकि तीन घंटे के एग्जाम पहले, जब पहले का जो सिलेबस हुआ करता था उसमें तीन घंटे का समय मिलता था, आप याद कीजिए या उनसे पूछ लीजिएगा जो ट्वेल्थ का एग्जाम दिए होंगे, तीन घंटे का समय कैसे निकल जाता है पता नहीं चलता है। और इस वीडियो के माध्यम से सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आज वही बताने वाला हूँ कि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जब क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट मिलता है तो मिलने के आधा समय जब बीत जाता है तो आधा समय तक वो आराम से लिखते हैं और उसके बाद तब स्पीड में लिखना चालू करते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट मिलेगा या दोनों एक ही मिलेगा, उसी समय से तुम स्पीड लिखना चालू करना। आपका स्पीड लगातार शुरू से लेकर अंत तक इक्वल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अभी डे-, अभी डेढ़ घंटे का समय है तो आधा घंटा तक एकदम धीरे धीरे लिखेंगे और फिर एक घंटा तक स्पीड लिखेंगे, फंस जाएंगे आप, नहीं पूरा सॉल्व कर पाएंगे। डेढ़ घंटे का समय तुम्हारा कैसे निकल जाएगा तुमको पता नहीं चलेगा। एग्जाम के बाद आप इस वीडियो को देखिएगा और फिर मेरी बात को आप फिर कहिएगा कि हम जो गलत बोल रहे हैं सही बोल रहे थे। लिख के ले लीजिए आप। डेढ़ घंटे का समय सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर में कब बीत जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। डेढ़ घंटे का समय कुछ होता नहीं है, इसीलिए शुरू से ही आप स्पीड बना के लिखेंगे। इसी में आपको राइटिंग, राइटिंग भी मेंटेन करना है। पैसेज में बहुत सारे बच्चे बहुत ज़्यादा समय लगाते हैं। पैसेज में अगर आप, आपको लगता है कि पैसेज हम लास्ट में करना चाहेंगे तो वो भी सही है, कई बच्चे लास्ट में भी पैसेज को सॉल्व करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पैसेज में अधिक समय लगाएंगे नहीं, आप उसको भी जल्दबाजी में सॉल्व करेंगे। बहुत सारे, अ, होता है, बहुत सारे विद्यार्थी क्या करते हैं कि पैसेज में बहुत अधिक समय लगा देते हैं और बाद में जो उनका क्वेश्चन आया आ भी रहा होता है उसको भी नहीं बना पाते हैं। तो ऐसे तो जनरल रूल है एग्जाम का कि जो क्वेश्चन आ रहा है पहले उसको सॉल्व कर लीजिए, उससे निपट लीजिए, फिर जो नहीं आ रहा उस पर हम लोग, उस पर हम आप मिल करके उस पर चर्चा, दिमाग में लाने का प्रयास करेंगे उसका आंसर को, और आ ही जाएगा। इंग्लिश के सिलेबस में कोई भी ऐसा सवाल नहीं है जिसको मैंने छोड़ा है। हर टॉपिक पर हमने चर्चा किया, हर बातों को आपको बताया। ऐसे बच्चे जो मेरे पास पढ़ नहीं पाए या बीच में ही क्लास छोड़ दी, आज उन्हीं का मैसेज आ रहा है कि सर कौन वी वी आई होगा, कौन इम्पोर्टेंट होगा। आज अगर हम उनको बता भी देंगे तो कुछ कर नहीं पाएंगे वो, क्योंकि साल भर के सिलेबस को चौबीस घंटा में आप कैसे बना दीजिएगा।
मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जिम्मेदार शिक्षक का मैंने हर एक फ़र्ज़ निभाया है और हमेशा ये चाहा है कि मेरे विद्यार्थी बेहतर करें। मेरा आशीर्वाद आप सभी के साथ है। मुख्य रूप से जो बातें थी मैं आपको बता दे रहा हूँ फिर से। फर्स्ट टर्म का जो एग्ज़ाम होगा, अच्छे से क्वेश्चन पढ़ के, ऑप्शन को समझ के आप टिक आउट कीजिए। और जो सेकेंड टर्म होगा, शुरू से ही आप फास्ट लिखना स्टार्ट कीजिएगा, शुरू से ही स्पीड लिखना चालू कीजिएगा। पैसेज में अधिक समय मत दीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि जो क्वेश्चन आ रहा है उसको पहले बनाएं। राइटिंग पर विशेष ध्यान दें। विद्यार्थी अपने लैंग्वेज में ही लिखने का प्रयास करें। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि पूरा शर्मा गेस से छाप दिए। बहुत सारे विद्यार्थी बोलते हैं कि आ, पूरा हम नोट्स से लिख दिए। एग्जामिनर इतना बुड़बक नहीं है मेरे भाई। आप जो कर रहे हो बहुत समय पहले वो कर चुका है, वो सारा कुछ जानता है। बगल में वो भी शर्मा गोस खोल के रखता है, किसका किसका लाइन आंसर शीट में मिल रहा है, वहाँ भी मिलाता है, यहाँ भी मिलाता है। ज़्यादा तेज़ नहीं बनेंगे हम, जो आपको आता है अपने से लिखेंगे और अपने लैंग्वेज में लिखेंगे। बाकी एग्ज़ाम की परिस्थिति पर डिपेंड करता है, आप उतना समझदार हैं और हम क्या कहना चाहते हैं आप समझ रहे होंगे। आप एग्जामिनेशन हॉल के पास एग्ज़ाम शुरू होने से पहले एक घंटा पहले पहुंच जाएंगे। अपने पास जितने भी ज़रूरी ज़रूरत चीज़ें हैं, एडमिट कार्ड है आपका, आ, आपका कलम कॉपी, जो भी मतलब आप अपना नेसेसरी जो चीज़ें होती है वो आप ले ले लेंगे और तब एग्जामिनेशन सेंटर पर पहुंचेंगे। मैं आज भगवान से ये नहीं मांगूंगा कि मेरे विद्यार्थी को आज सारा सिलेबस का नॉलेज डाल दो। मैं बस आज माँ सरस्वती से ही प्रार्थना करूंगा कि मेरे विद्यार्थी जितना जानते होंगे कम से कम उनको इतना शक्ति प्रदान करना कि वो उस चीज़ को कॉपी में लिख दें, बाकी एग्जामिनर डिसाइड करेगा। अभी भी आपके पास समय है, अभी मैं रात में इस वीडियो को बना रहा हूँ। अभी भी आप पूरे सिलेबस को चाहें तो एक बार सरसरी निगाहों से देख सकते हैं और बेहतर कर सकते हैं इंग्लिश में। बहुत मिस करते हैं आपको, एग्ज़ाम दीजिए अच्छे से और मेरे से मिलने आइए, आपसे मिलने का मन है मुझे बहुत। और आप सभी के लिए मेरे दिल में हमेशा बहुत बड़ी जगह रहेगी।
और भगवान से हम प्रार्थना करते हैं कि आप बेहतर करें इंग्लिश में और मेरे और अपने मम्मी पापा के सपनों को साकार करें। बाकी के एग्जामिनेशंस के लिए भी हृदय से आप सभी को वेल विशिंग है, शुभकामनाएँ, बधाई है कि आप अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए और आगे भी जीवन के हर एक एग्ज़ाम में आप पास होइए। ये तो एक छोटा सा एग्ज़ाम है, अगर पूरे जीवन को मिला के देखा जाए तो पूरे जीवन के रिस्पेक्ट में ये एक छोटा सा ही एग्ज़ाम है, लेकिन ये एग्ज़ाम बहुत मायने रखेगा आपके आपके लाइफ के लिए। हर एक जहाँ निर्णायक मोड़ पर एग्ज़ाम सामने खड़ा रहेगा, इसीलिए अच्छे से एग्ज़ाम को दीजिए और बाकी सब्जेक्ट को भी ध्यान में रख करके पढ़ाई कीजिए। Thank you so much.